नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? हम फिर वापस आ गए हैं आपके सामने एक नए वीडियो के साथ। गाइज, अगर आप इसी तरीके की न्यूज़ देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। वीडियो की ओर बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें और कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव ज़रूर शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के पहले वीडियो को देखते हैं, फिर करते हैं वीडियो के बारे में बात।
इवेंट से मुराद ये कि इसको मैं इवेंट ही कहूँगा कि टेलीफोन कॉल जो है एक इवेंट। दूसरी जो है वो ये है कि चाइना और इंडिया के दरमियान तलखियों में कमी आना शुरू हुई है पहली दफ़ा। और ये पिछले साल मई में जो वाक़यात पेश आए थे, उन वाक़यात के बाद और फिर तनाव बढ़ता गया बढ़ता गया, फिर जून के अंदर और लड़ाई हो गई, फिर हुई होते होते पहली दफ़ा जो है वो ये है कि आज राजनाथ सिंह जो उनके वज़ीर दिफा हैं इंडिया के, उन्होंने अपनी राज्यसभा के अंदर तकरीर करते हुए ये कहा है कि जी हम हमारा एक एग्रीमेंट जो है वो हो गया है और वो अगले 48 घंटों में, यानी कल से लेके आज तकरीर की है तो कल तक, या अगर लॉजिस्टिक्स का प्रॉब्लम होता है तो एक आध दिन आगे भी कोई इशू नहीं है। लेकिन हुआ यह है कि वो जो आ, जो सबसे ज़्यादा आप समझें कि जो जहाँ कशीदगी थी, जहाँ पे वैसे तो कई जगहों पे, लेकिन यह है कि जो पेंगोंग सू का इलाका है, पेंगोंग सू पे ये बात हम बहुत तफसील के साथ डिस्कस कर चुके हैं इस प्रोग्राम में कि एक एक इसका जो है वो शुमाली इसका किनारा है, झील है ये, एक इसका शुमाली किनारा है और एक इसका जनूबी किनारा है। और लेकिन असल में वो शुमाली और जनूबी नहीं है, अगर आप उनको हकीकतन देखें तो वो कुछ मशरकी और मगरबी हैं, लेकिन बहरहाल नॉर्थ और साउथ कहलाता है। तो ख़बर यह है जो आज राज राजनाथ सिंह ने आज वहाँ पे कहा, उनके वज़ीर दिफा ने, वो ये कहा कि 48 घंटों में ये तय हुआ है कि 48 घंटों के अंदर पेंगोंग सू जो है वहाँ से दोनों फौजें पीछे हटेंगी।
सही।
अच्छा, इसको अब उनकी इस स्पीच को Ministry of National Defence of People's Republic of China, उनके जो डिफेंस के स्पोक्स पर्सन हैं मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के चाइना से, वो इसको इस तरह कंफर्म कर रहे हैं कि China and India start synchronise disengagement of front line troops. ठीक है, ये चाइना की तरफ से ऐलान हुआ और फिर उसके बाद उन्होंने उनके ग्लोबल टाइम्स ने इसको इस तरह से किया कि China India armies disengage breakthrough in returning to peace. और उसके बाद फिर इसी को फिर इंडियन एक्सप्रेस और बाकी उनका मीडिया जो है वो कर। अब हुआ ये हुआ किस तरह से इसको बुनियादी तौर पर इस, इस तरह समझें कि जो आखिरी इनकी मुलाकात हुई थी 24 जनवरी को और 24 जनवरी को उसके बाद फिर बैकडोर डिप्लोमेसी चलती रही चलती रही और ये अच्छा हुआ इससे आगे जा नहीं सकते और जाना भी नहीं चाहिए।
जी। हम्म।
और ख़ास तौर पे ये जो ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं और ये उत्तराखंड का जो डैम के अंदर लोग फंसे हुए हैं और दरिया में और यहाँ हमारा भी ग्लेशियर के अंदर हमारे हीरो और गैर मुल्की अल्लाह ताला करे अभी भी कोई अच्छी खबर आ जाए। तो ये जो क्लाइमेट चेंजेस की तो ये पहाड़ों का और हम पाकिस्तान का हमेशा स्टांस रहा है सियाचिन के हवाले से भी कि बातचीत की जाए। तो बातचीत होनी चाहिए, जंगें तो मसाइल का हल नहीं होती।
नहीं है।
लेकिन यह है कि अब वो अगर ऐसी सूरत हाल बन जाए कि अपने मुल्क के लोगों से ही बातचीत ना करें मोदी साहब तो फिर एक बड़ा मसला हो जाता है। तो वहाँ पर अब चाइना जो है वो ये तय हुआ है कि पेंगोंग सू की जो झील है उसकी उसको जो पहाड़ हैं उनकी मैं हमेशा कहता हूँ दिखाता हूँ उनके आठ उनको फिंगर्स हैं ऐसे करके पहाड़ बना हुआ है।
फिंगर्स है।
तो पहाड़ जो है वो चाइना जो है वो फिंगर एट तक था और इंडिया जो है वो फिंगर थ्री तक था।
ठीक है।
चाइना जो है वो यहाँ से फिंगर एट से फिंगर क्रॉस करते करते ये सेवन सिक्स ऐसे करते करते आगे ये कुछ थ्री फोर तक आ गया था चाइना।
हम्म।
तो और यहाँ इंडिया जो है यहाँ फंस गया था। इंडिया आगे बढ़ नहीं पा रहा यहाँ तक फंस गया था।
थ्री तक।
और यहाँ पर फिर इंडिया ने ये किया था कि इंडिया के पास कोई रास्ता नहीं था। तो इंडिया ने फिर जो झील के उस तरफ का हिस्सा है यानी फिंगर्स तो शुमाल की साइड पे हैं तो जो जनूब की साइड है जो साउथ बैंक है या जिसको वेस्ट और ईस्ट में कंफ्यूज हो जाते हैं लोग उस तरफ जो बहरहाल दूसरी तरफ पे फिर इंडिया ने किया था कि इंडिया ने पहाड़ की चोटियों पे इंडिया बैठ गया था जाके।
हम्म।
ये भी हम तफसील से डिस्कस करते हैं। तो अब ये तय हुआ है कि जी आ, इंडिया जो है वो आ, फिंगर थ्री से अच्छा पहले इस झड़प से पहले फिंगर थ्री से फिंगर एट तक इंडिया की पेट्रोलिंग होती रहती थी।
जी बात कर। हम्म सही।
लेकिन झड़प के बाद ये हुआ कि चाइना आ गया तो पेट्रोल पेट्रोलिंग ही नहीं थ्री तक महसूस अब ये हुआ है कि चाइना अपनी ट्रूप्स को पीछे लेके जाएगा और पीछे ले जाके उनको जो है वो पीछे ले जाते लगते सिरिजाब टू की एक जो जगह जो बेस कैंप जहां पहले था वो पहले जिस जगह पे था वहां तक चाइना आ जाएगा और उसके बाद इंडिया भी ये जो पहाड़ों की चोटियां हैं इनको खाली करके पीछे जाएगा।
थ्री तक महसूर हो गई। हम्म। हम्म। सही ठीक।
ये बहुत सारी जगह बहुत सारे जो महाज हैं उनमें से एक महाज के ऊपर ये डिसएंगेजमेंट हो रही है जो कि अच्छी खबर है अमन के लिए।
अच्छी खबर है।
और इसके साथ दूसरी जो पोजीशंस हैं उनके बारे में ये अभी तक वाज़ेह नहीं हो रहा क्योंकि कई जगहों पे जो है फौजी फौजें आपस में और मैं सिर्फ ये लद्दाख के इलाके की बात कर रहा हूँ मशरिकी लद्दाख की।
हम्म।
यहाँ पे अभी तक हमें नहीं पता कि हॉट स्प्रिंग्स का जो इलाका है वहाँ पे आ, कोई बात नहीं की गई।
हम्म।
वहाँ पे गोगरा के ऊपर कोई मुज़ाकरात आगे नहीं, बल्कि ये कहा गया है कि अगर ये, और ये इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से भी ये बात की गई है और चाइना की तरफ से बात की गई कि अगर ये पहली पहला फेज इसका कामयाब हो गया तो फिर हम आगे बात करेंगे।
सही, ठीक।
लेकिन गालिबन इसको इंडिया जो है वो ये बात ध्यान में, इंडिया का भी जो आ, मतलब स्टांस है ना, वो दोनों तरफ से कोई ना कोई चीज छोड़ेंगे, मतलब कुछ चीज चाइना छोड़ेगा इंडिया के लिए, वो विन विन की तरफ ये बात जाएगी तो आगे काम चलेगा।
हम्म। ठीक।
यानी वो बासठ की गालिबन एलएसी के ऊपर राजी नहीं होंगे, ठीक है, और ये जो है ये चाइना जो है वो यानी अपना पूरा वहां से विड्रॉ करेगा, लेकिन वो भी नहीं मानेंगे सारी बात जो कि इंडिया चाह रहा है।
ठीक है।
अच्छा, तो इसीलिए गोगरा के ऊपर जो है वो आज बात नहीं हुई, और डेस्पैंग जो सबसे सेंसिटिव इलाका है और जो दौलत दौलत बेग रोड, उसके ऊपर बात नहीं हुई, और इसी तरह से हॉट स्प्रिंग्स पे बात हुई, तो काफ़ी जगह जो है, और फिर उसके बाद अरुणाचल प्रदेश और बहुत सारे और इश्यूज हैं, तो उन इश्यूज के ऊपर भी बात नहीं हुई।
सही। बेग रोड।
लेकिन पहली आप समझें कि ये एक अच्छी खबर इस रीजन में आई है कि कम से कम वो डी एस्केलेशन शुरू हुई है और फौज जो है वो कम से कम मजीद ये नहीं हो रहा, एंगेजमेंट मजीद नहीं हो रही, और ये नहीं हो रहा कि तामीर हो रही है।
हम्म। एंगेज नहीं हो, हो रहे एक दूसरे से।
अच्छा, ये जो नया साल शुरू होता है ना चाइना का, इसमें बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि जो पहला पहला इसका जो।
तो गाइज ये वीडियो होता है यहाँ पर ख़त्म, आप यहाँ से ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। तो आपने देखा Pakistani media का ये पत्रकार डॉक्टर शाहिद मसूद, जिसे मैं प्यार से डॉक्टर घोचू बुलाता हूँ, डॉक्टर घोचू ने पिछले एक डेढ़ साल से ऐसा माहौल बनाया था पाकिस्तान में जैसे कि भारत का लगभग एक हज़ार किलोमीटर का हिस्सा जा चुका है और भारत में और चीन में केवल फ़र्क है अब यूपी मतलब यूपी बॉर्डर में तक चीन आ चुका है। इस तरीके की बात इस गधे ने की थी। इस तरीके की बात ये गधा लगभग कंटिन्यू रोज करता था और कुछ ना कुछ बकलोली करता ही रहता था। इसी तरीके की बात इसने की। और आज आपने देखा कि जब से ये चीन और भारत की सेना दोनों सेनाएं मतलब समझौता हुआ है और पीछे हटने के लिए तैयार हुई है, तो इस इसका टोन ही चेंज हो गया है। और ये ऐसा बात कर रहा है जैसे संत महात्मा हो कि बहुत अच्छा हुआ, ये अब नहीं होना चाहिए, दोनों खित्ते में शांति रहेगी, खित्ते से जंग के मतलब बादल जा चुके हैं, इस तरीके की बातें अब इसके मुंह से आप सुन सकते हैं। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं इस दोगले के अंदर का जो दर्द है वो इतना ज़्यादा है क्योंकि ये दोगला चाह रहा था भारत चीन के बीच युद्ध हो जाए, दोनों देशों में तबाही आए, दोनों देश बिजी हो जाए, तो पाकिस्तान कुछ कश्मीर में कुछ मतलब मुंह मार ले, इस तरीके की सोच हर पाकिस्तानी के अंदर थी। लेकिन ये लोग बड़े बड़े बेवकूफ़ लोग हैं, इनके पास कोई आइडिया नहीं है। ये लोग बोलते हैं भारत के पास इतने हथियार हैं सारे बाहर के, अगर कुछ युद्ध के टाइम ख़राब हो गया तो उसमें चेंज करने के लिए बाहर से मैकेनिक बुलाना पड़ेगा। मतलब इस तरीके की घटिया बात है, मतलब क्या बोलूँ यार, इस तरीके की घटिया बातें कोई कैसे कर सकता है, आप समझ सकते हो। ये पाकिस्तान का खुद आधा सा पूरा जो है इक्विपमेंट वो सारा बाहर का है। अमेरिका के एफ़ सिक्सटीन है, चाइना का वो जे एफ़ थंडर जो इनका जो भी है, उनके पास है खुद का कुछ नहीं। और इस तरीके की घटिया बातें मतलब इनसे करा लो और कुछ नहीं। तो दोस्तों आप इसका दर्द को फील करने के लिए मतलब दर्द को एंजॉय करने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। जय हिंद।